दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा Chrome browser के गंदे नोटिफिकेशन, गंदे मैसेज कैसे बंद करते हैं। अगर आपके मोबाइल में बार-बार नोटिफिकेशन पर गंदे नोटिफिकेशन आते हैं, गंदे मैसेजेस आते हैं, तो ये वीडियो आप पूरा एंड तक देखना। आपको अपने मोबाइल में Chrome browser को ओपन करना है। इसके बाद ऊपर में थ्री लाइन पर क्लिक करना है, यहाँ पर सेटिंग्स में आना है। अब यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आना है, नीचे आना है, यहाँ पर साइट सेटिंग्स आपको मिलेगी, इसे आपको ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी नोटिफिकेशंस, जैसे कि आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन सेटिंग को ओपन करना है। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आपको कोई भी वेबसाइट दिखाई देती है तो इस पर आपको एक बार क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको अलाउ नोटिफिकेशन, इसे आपको यहाँ से बंद कर देना है और यहाँ से बैक आना है। इसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन की सेटिंग ऑन है, आपको इसे भी ऑफ कर देना है। इसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है। अब यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आना है, नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी पॉपअप्स एंड रीडायरेक्ट्स, इसे आपको ओपन करना है। यहाँ पर भी ये सेटिंग को ऑफ कर देना है। अब यहाँ से बैक आना है। अब नीचे ही आपको एक सेटिंग मिलेगी इंटरेस्टिव एड, आपको इसे ओपन करना है और यहाँ पर आपको इसे भी ऑफ कर देना है। ये सेटिंग करने के बाद बैक आना है, बैक आना है। अब यहाँ पर ऊपर में दोस्तों आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी नोटिफिकेशंस, इसे आपको ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर अलाउ नोटिफिकेशन, ये सेटिंग को ऑफ कर देना है। इतनी सेटिंग करने के बाद आपको एक बार यहाँ से Chrome browser को बंद करना है। Chrome browser को बंद करने के बाद इस पर आपको लॉन्ग प्रेस करना है, आई बटन मिलेगा यहाँ पर या ऐप इन्फो लिखा होगा, दोनों में से एक सेटिंग आपको यहाँ पर मिलेगी। आई बटन पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको स्टोरेज यूजेज में आना है और यहाँ पर आपको क्लियर कैच कर देना है। क्लियर कैच करने के बाद आपको यहाँ पर फोर्स स्टॉप पर क्लिक करना है, फिर से आपको यहाँ पर फोर्स स्टॉप पर क्लिक करना है। अब आपको Chrome browser को बंद करना है और अपने ऐप ड्रॉ में आ जाना है। सभी ऐप्स आपको यहाँ पर दिखाई देगी। एक ऐप आपको मिलेगा गूगल, ये वाला ऐप सभी एंड्रॉइड फोन में होता है। गूगल ऐप पर आपको लॉन्ग प्रेस करना है, इस तरह से ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको ये वाला आई बटन मिलेगा या ऐप इन्फो लिखा होगा, दोनों में से एक सेटिंग मिलेगी तो यहाँ पर आई बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी मैनेज नोटिफिकेशन या सिर्फ नोटिफिकेशन की सेटिंग आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ऊपर में या नीचे में। आपको नोटिफिकेशन सेटिंग को ओपन करना है और यहाँ से अलाउ नोटिफिकेशन ये सेटिंग को ऑफ कर देना है। ये सारी सेटिंग करने के बाद एक बार आपको अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे आपके मोबाइल में कोई भी गंदा नोटिफिकेशन, गंदा मैसेज नहीं आएगा। अगर दोस्तों आपके मोबाइल पर बार-बार गंदी ऐड आ रही है तो फिर आप ये वाला वीडियो जरूर देखना।